तो वहीं उत्तराखंड में विधानसभा के लिए दूसरे चरण में 14 फरवरी को मतदान होना है। ऐसे में सत्ताधारी बीजेपी के राज्य स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक नेता जमकर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। इस दौरान आपको बता दें कि गुरुवार को भी 10 फरवरी को सीएम पुष्कर सिंह धामी ने काशीपुर विधानसभा में भाजपा प्रत्याशी त्रिलोक सिंह चीमा के समर्थन में सैनिक कॉलोनी में जनसभा को संबोधित किया, जहाँ उन्होंने जनसभा से संबोधित करते हुए जनता से वोट की अपील की। सीएम धामी ने इसके साथ ही कांग्रेस पर जमकर हमला भी बोला। धामी ने कहा कि जनता ने कांग्रेस की करनी और कथनी को परख लिया है, इसीलिए प्रदेश में एक बार फिर से भाजपा सरकार की आने वाली है और इसी उम्मीद में आगे उन्होंने कहा कि इससे पहले उन्होंने काशीपुर के महाराणा प्रताप चौक से मुख्य बाजार होते हुए जिला चौक तक के लिए जनसंपर्क किया था। जनसभा स्थल पर भाजपा विधायक हरभजन सिंह चीमा और भाजपा प्रत्याशी त्रिलोक सिंह चीमा समेत कई अन्य भाजपा नेताओं ने सीएम धामी का स्वागत किया। इसके बाद सीएम धामी ने मंच से जनता को संबोधित किया। सीएम धामी ने कहा कि भाजपा सरकार ने हर वर्ग का ख्याल करते हुए घोषणा पत्र तैयार किया है। घोषणा पत्र को जनता की रायशुमारी के बाद ही तैयार किया गया है। ऐसे में प्रदेश भर में भाजपा को जन समर्थन मिल रहा है। प्रदेश की जनता ने कांग्रेस की करनी और कथनी को परख लिया है, इसीलिए प्रदेश में एक बार फिर से भाजपा सरकार की आने की उम्मीद है। और इसी दौरान सीएम धामी ने भाजपा प्रत्याशी त्रिलोक सिंह चीमा को काशीपुर से जीतने की अपील की। तो वहीं नैनीताल विधानसभा क्षेत्र में भी भाजपा और कांग्रेस के बीच प्रचार युद्ध चरम पर पहुँच गया है। कांग्रेस के स्टार प्रचारक और राष्ट्रीय महासचिव रणदीप सुरजेवाला नैनीताल में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर भाजपा पर हमलावर होते दिख रहे हैं, जबकि भाजपा ने इस शहर में पहली बार माहौल बनाने के लिए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री और मामा के रूप में प्रसिद्ध शिवराज सिंह चौहान को उतार दिया है। शिवराज का हेलीकॉप्टर दोपहर एक बजे सेंट जोसेफ कॉलेज के मैदान में उतरेगा और फिर मल्लीताल गोलघर से होते हुए सभा स्थल तक वो पहुँचेंगे और जहाँ पर वो बाजार में जनसंपर्क के बाद श्री राम सेवक सभा प्रांगण में जनसभा को संबोधित करेंगे। जनसभा के बाद शिवराज बाजार में फिर से एक बार जनसंपर्क करेंगे और भाजपा के शीर्ष नेताओं में शुमार शिवराज की डिमांड करीब करीब उत्तराखंड के हर विधानसभा क्षेत्र से है। अपनी सादगी के लिए मशहूर शिवराज की नैनीताल की जनसभा को लेकर पार्टी रणनीतिकार प्रत्याशी सरिता के लिए वोटों की बूस्टर डोज मांग रहे हैं। सभा को सफल बनाने के लिए व्यापक तैयारियाँ भी की गई हैं। गुरुवार को सरिता ने महिला कांग्रेस जिलाध्यक्ष मीना बिष्ट, सेवा दल जिलाध्यक्ष कृष्ण कौशल शाह और उक्रांद एससी प्रकोष्ठ के केंद्रीय अध्यक्ष के एल आर्य समेत तमाम कांग्रेसियों को शामिल कर विपक्षियों से मनोवैज्ञानिक बढ़त ली है। अब तक शहर में कांग्रेस प्रत्याशी संजीव आर्य लगातार भाजपा के नेताओं को शामिल कर रहे हैं।
तो वहीं आम आदमी पार्टी की अगर बात करें तो आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया शुक्रवार को कोटद्वार में रहे। वहां उन्होंने पार्टी प्रत्याशी अरविंद वर्मा के समर्थन में प्रचार किया। इस दौरान आपको बता दें कि उन्होंने सिद्ध बली मंदिर में दर्शन भी किए और फिर रोड शो कर पार्टी प्रत्याशियों के लिए वोट अपील की। आगामी 14 फरवरी को उत्तराखंड में होने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए मनीष सिसोदिया का ये दौरा रहा है। इसके साथ ही दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया चुनाव प्रचार करने के लिए तीन दिन के दौरे पर उत्तराखंड पहुंचे हैं। आप प्रत्याशी अरविंद वर्मा ने बताया है कि दिल्ली के उप मुख्यमंत्री देर शाम को कोटद्वार पहुंचे। लालबत्ती चौराहा स्थित एक होटल में उन्होंने रात को विश्राम किया, जिसके बाद वो सिद्ध बली मंदिर पहुंचे, दर्शन किए। इसके बाद ही पार्टी प्रत्याशी के समर्थन में जनसंपर्क वो करेंगे। गुरुवार को आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने कांग्रेस और भाजपा पर तंज कसते हुए कहा कि दोनों ही पार्टियों ने विकास के नाम पर छला है। राज्य गठन के 20 सालों तक दोनों ने अपने कार्यकाल में शिक्षा, रोजगार, बिजली, पानी, पलायन के तमाम मुद्दे पर कोई काम नहीं किया। विकास का मॉडल बनाने के लिए भी आपको वोट दें। दिल्ली की तर्ज पर उत्तराखंड का विकास किया जाएगा।